Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएँ।
अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एएमयू में मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर पर विवाद अभी पूरी तरह से थमा नहीं है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस मुद्दे पर कड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि जिन्ना ने हमारे देश का बंटवारा किया और हम किस तरह उनकी उपलब्धियों का बखान कर सकते हैं। भारत में जिन्ना का महिमा मंडन बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। इस बातचीत में सीएम योगी ने कहा कि उन्होंने एमओ मामले में जांच के आदेश दिए हैं, जल्द ही उन्हें इसकी रिपोर्ट भी मिल जाएगी। जैसे ही रिपोर्ट मिलेगी, वे इस मामले में एक्शन लेंगे। योगी के इस कड़े रुख से साफ है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जिन्ना की तस्वीर मामले में यूपी सरकार कोई कोताही नहीं बरतेगी। आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ आज कर्नाटक में चुनाव प्रचार करेंगे। उसी दौरान इंडिया टुडे से खास बातचीत करते हुए उन्होंने ये बातें कहीं। लगातार हो रहे विवाद के बाद गुरुवार को ही एमयू के हॉल से जिन्ना की तस्वीर को हटा दिया गया था। इसके पीछे तर्क दिया गया था कि अभी परिसर की सफाई चल रही है, इसलिए तस्वीरों को हटाया जा रहा है। गौरतलब है कि मंगलवार को एमयू के बिगड़े माहौल को देखते हुए आरएएफ की दो कंपनियों को तैनात किया गया है। बुधवार शाम को विश्वविद्यालय परिसर में हंगामे और नारेबाजी के बीच सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। जिन्ना की तस्वीर को लेकर पिछले कई दिनों से सियासत जारी है। हामिद अंसारी का भी हुआ विरोध। एमयू के छात्र संघ की ओर से पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी को मानद आजीवन सदस्यता दिए जाने के कार्यक्रम का भी विरोध हुआ। हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने जिन्ना की तस्वीर को हटाने की मांग करते हुए एमयू के बाहर जमकर विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी हामिद अंसारी के कार्यक्रम का भी विरोध कर रहे थे। क्या है पूरा मामला? आपको बता दें कि अलीगढ़ से बीजेपी सांसद सतीश गौतम ने एमयू के कुलपति तारिक मंसूर को लिखे अपने पत्र में विश्वविद्यालय छात्र संघ के कार्यालय की दीवारों पर पाकिस्तान के संस्थापक की तस्वीर लगे होने पर आपत्ति जताई थी। हालांकि विश्वविद्यालय के प्रवक्ता शाफे किदवई ने दशकों से लटकी जिन्ना की तस्वीर का बचाव किया और कहा कि जिन्ना विश्वविद्यालय के संस्थापक सदस्य थे और उन्हें छात्र संघ की आजीवन सदस्यता दी गई थी। प्रवक्ता ने कहा, जिन्ना को भी 1938 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय छात्र संघ की आजीवन सदस्यता दी गई थी। वह 1920 में विश्वविद्यालय कोर्ट के संस्थापक सदस्य और एक दानदाता भी थे। उन्होंने कहा कि जिन्ना को मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग किए जाने से पहले सदस्यता दी गई थी।